जय हिंद दोस्तों, जहां अभी इज़राइल और हमास के बीच में युद्ध चल रहा है काफ़ी दिनों से, वहीं दुनिया में अब लगभग दो गुटों में बंटना शुरू हो गई है। अरब के देश जहां हमास और hijabullah के साथ है, वहीं दुनिया के कई बड़े बड़े देश जैसे रूस, अमेरिका, भारत, खैर रूस की हम लोग बात नहीं कर सकते हैं, खैर वो अपना खुद ही अभी उलझा हुआ है रशिया यूक्रेन वार में। एंड अमेरिका, भारत जैसे कई बड़े बड़े देश है जो अब इज़राइल के समर्थन में जाने लगे, इज़राइल की तरफ इनका झुकाव ज़्यादा बढ़ गया है। हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं आज की इज़राइल इतना दिन तक जो लंबा वार है, सात अक्टूबर से ये युद्ध जारी हुआ है, लेकिन अब तक इज़राइल इसे क्यों खींच रहा है। इज़राइल चाहता तो इसे पल भर में निपटा सकता है। इज़राइल के पास बहुत ही आधुनिक ढंग का तकनीक अवेलेबल है, अमेरिका से उसे हथियार भी प्राप्त है, अमेरिका से उसे फाइटर जेट प्राप्त है, जबकि हमास समुदाय के लोगों के पास ना ही आधुनिक ढंग का तकनीक है, ना ही हथियार है उनके पास, ना ही किसी दूसरे देश से उसके पास अभी हथियार पहुंच रहा है, क्योंकि इज़राइल ने उसे पूर्ण रूप से उसके पास जो भी हथियार है उसे बैन कर दिया है, यानी दूसरे देश से उसे हथियार पहुँचाने में कोई भी मदद नहीं कर रहा है। इज़राइल उसका जो भी बॉर्डर है उसको सील कर दिया है। आप लोग को यहाँ पे पता होगा कि gaza पट्टी का जो बॉर्डर था, जो फिलिस्तीनी अर्थात gaza पट्टी वाला जो बॉर्डर है और इज़राइल के बीच में जो बॉर्डर था, gaza पट्टी वाले जो लोग प्रवेश किए थे इज़राइल में, उस बॉर्डर को इज़राइल ने पूर्ण रूप से सील कर दिया है। हमास संगठन के जो आतंकवादी है वह इज़राइल में उसका बॉर्डर काट के और पैराग्लाइडर्स के सहयोग से उन्होंने क्या किया था, इज़राइल में प्रवेश किया था। अब ये पैराग्लाइडर्स क्या होता है, जिस प्रकार से पैराशूट होता है कि लोग उस पर ऊपर में उड़कर और लोग क्या करते हैं कि वहाँ पे दूसरे देश पहुँच जाते हैं, दूसरे जगह पहुँच जाते हैं, उसी प्रकार से ये क्या किया था हमास समुदाय के लोग कि वहाँ से उन लोग पैराग्लाइडर्स के सहयोग से उड़कर तो कुछ सुरंग के माध्यम से तो कुछ जल के रास्ते से उन्होंने क्या किया था, इज़राइल में प्रवेश किया था। और इज़राइल में भारी मात्रा में हमास समुदाय के लोगों को प्रवेश करने के बाद उन्होंने हमला ताबड़तोड़ बहुत ही बेहतरीन ढंग से, बहुत ही गंभीर यानी बहुत भयानक ढंग से स्टार्ट कर दिया था। छोटा इतना भयानक मारा है इज़राइल में शुरू दिन ही सात अक्टूबर को, यानी जिस दिन वह हमला किया था सिर्फ और सिर्फ सात अक्टूबर को उन्होंने क्या किया कि पाँच हजार से ज़्यादा मिसाइल उसने छोड़ दिया। लेकिन इसको उसका जो मिसाइल है वह क्या है, हम हमास समुदाय के लोगों के पास जो मिसाइल है वह लॉलीपॉप है, उसका मिसाइल से कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। हालांकि बहुत लोगों की जान चली गई थी पहले दिन, बहुत लोग घायल हुए थे, बहुत जगह बहुत जान माल की क्षति हुई थी। तो इस प्रकार से इज़राइल भी शांत बैठने वाला था नहीं, क्योंकि वह पहले भी जानता है कि हम कई बार से इन लोगों से पाँच छः बार से युद्ध जीतते आए हैं और जीतेंगे भी। उन्नीस सौ अड़तालीस में जीते, छप्पन में जीते, सड़सठ में जीते, तिहत्तर में जीते, ग्यारह में जीते, इस प्रकार से उन्होंने जीतते जीतते हमेशा आया। और इस बार भी उसका मनोबल काफ़ी बढ़ा हुआ है इज़राइल का कि हम ही जीतेंगे और जीतेगा भाई, श्योर है, क्योंकि उसके पास आधुनिक तकनीक है, आधुनिक उसके पास हथियार है, कई देशों से उनको प्राप्त है, भारत का समर्थन प्राप्त है, अमेरिका का समर्थन प्राप्त है, दुनिया के कई देशों का समर्थन उसे प्राप्त है। और वहीं पे जो आतंकवादी संगठन है यानी हमास समुदाय के लोग, hijabullah समुदाय के लोग, उन लोगों के पास कुछ नहीं है। इन लोगों के पास मुख्यतः क्या है, इन लोगों का जो समर्थन प्राप्त है वह जिन देशों के पास तेल है वही दोस्त वही देशों के पास से समर्थन प्राप्त है, यानी कि उन देशों में तेल खत्म खेल खत्म। वही बात है इन लोगों के हमास समुदाय के लोगों के पास और hijabullah समुदाय के लोगों के पास है, लेकिन इज़राइल समुदाय के लोगों के पास ऐसा नहीं है। समझ सकते हैं इज़राइल इतना डेवलप है कि हम लोग आज भी इज़राइल से क्या करते हैं, बहुत ही हथियार खरीदते हैं। तो अब हम लोग चर्चा करते हैं कि इज़राइल अभी फिलहाल क्यों सुर्खियों में बना हुआ है, एक युद्ध है, दूसरा क्या कारण है। देखिए जेरिको मिसाइल, जेरिको मिसाइल इज़राइल का एक बहुत ही बेहतरीन उत्तम क्वालिटी का मिसाइल है। जैसे भारत का सबसे उत्तम क्वालिटी का ब्रह्मोस है, उसी प्रकार से वहाँ पे जेरिको मिसाइल का बनाया गया है। इज़राइल और फ्रांस के सहयोग से बनाया जा रहा था, लेकिन क्या हुआ बाद में फ्रांस उसमें पीछे हट गया। जैसे ब्रह्मोस को भारत और रूस के सहयोग से बनाया गया था, लेकिन युद्ध में क्या क्या हुआ, उसे खरीदना पड़ा रूस को, आने व बनाने समय में फिर पीछे हट गया था रूस। जेरिको मिसाइल को फ्रांस और इजराइल के सहयोग से बनाया गया था। अब यहाँ के जो प्रधानमंत्री है benjamin netanyahu, इनको भी याद क्यों आया, इनको पहले से याद क्यों नहीं आया कि हम ये जेरिको मिसाइल का इस्तेमाल करें हमास समुदाय के लोगों पे, hijabullah समुदाय के लोगों पे, लेबनान पे, इन सारे देश जो हमला कर रहे हैं हम लोगों पे, हम इस पर यही मिसाइल का उपयोग करें। देखिए सबसे पहले का एक रीजन है कि इजराइल जो है वह क्या करता है, इसको मजबूरी में मारना पड़ता है वहाँ के जो लोग युद्ध में उपस्थित नहीं है उनको भी। अब इसके पीछे रीजन समझिए सबसे बड़ा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले इजराइल है, इसके पास उत्तम क्वालिटी का हथियार है और हमास समुदाय के लोगों के पास नॉर्मल हथियार है। वो छोटा हमास वाला मारता है, इसका चार गो आदमी मारता है, इजराइल वाला एक एक मारता है, छोटा पूरा एक गाँव साफ कर देता है, पूरा टोला खत्म। मान लीजिए कोई ब्राह्मण टोला है तो ब्राह्मण टोला साफ, मान लीजिए कोई मुस्लिम टोला है मुस्लिम टोला साफ, और इस प्रकार से पूरा टोला साफ कर देता है। टोला समझिए पूरा वो गाँव ही साफ कर देता है इजराइल, ऐसा भयानक मारता है ब्रह्मोस से। और क्या करता है हमास जो मारता है उसका दो चार आदमी दस बीस घर इसी तरह उड़ाता है। तो इजराइल के पास लो क्वालिटी का इसके पास हथियार है ही नहीं, इसके वजह से इसे मजबूरी में हाई क्वालिटी वाला मारना पड़ता है हथियार, और इसके पास इसलिए खर्चा भी ज़्यादा जाता है। लेकिन इजराइल के जहाँ तक समझ में आता है कि जिस तरह से कंट्रोल हो सके इस युद्ध को, सैनिक द्वारा बल द्वारा कम से कम लोगों की जान जाकर बेकसूर हमास समुदाय के यानी हमास में gaza पट्टी में रहने वाले बेकसूर लोगों की जान बचाकर चलना है। इस युद्ध में बहुत सारे बच्चे को भी झोंक दिया गया, लगभग 300 से ज़्यादा बच्चे, 300 से ज़्यादा महिलाएं की जान चली गई है, जो इस युद्ध से उसको कोई लेना देना नहीं था। समझिए वो बॉर्डर पे स्थित थी, बॉर्डर पे उसका घर था, इसके वजह से क्या हुआ कि उसका जान चला गया। यहाँ पे अब देखिए कि आज जेरिको मिसाइल का याद अभी आ रहा है उसको, कब आ रहा है? ये benjamin netanyahu का जब देखा कि ये छोटा हमास वाला मान नहीं रहा है, ऊपर से hijabullah समुदाय लेबनान ये सबसे पूरा आक्रमण कर रहा है, तो इसको अब भी याद आया है benjamin netanyahu को कि अब हमको क्या करना चाहिए, जेरिको मिसाइल को मार देना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए कि लगभग 2200 आदमी अभी तक दोनों पक्षों से मर चुका है, आदमी ने अपना जान गंवा दिया, चाहे वह फिलिस्तीन का हो चाहे वह इजराइल का हो, दोनों को मिलाकर लगभग 2200 आदमी जान गंवा दिए। इसके बाद से इसे याद आया। जेरिको को बनाने की शुरुआत उन्नीस के दशक से शुरू की गई थी, यानी 1960 ईस्वी में शुरू किया गया था। लेकिन कि क्या हुआ कि उन्नीस सौ उनहत्तर में जाके फ्रांस ने इससे पीछे अपना रास्ता खींच लिया, यानी वह अपना कदम पीछे हटा लिया, बोला नहीं भैया हम मिलजुल कर कोई भी मिसाइल नहीं बनाएंगे, अब तुम बनाओ और तुम रखो, हमको कोई मतलब नहीं है। उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर में जब उन्होंने इसको धोखा दे दिया, फ्रांस की कंपनी डिफ़ॉल्ट इसे बना रहे थे, डिफ़ॉल्ट। अब उन्होंने इसको धोखा दे दिया उन्नीस सौ उनहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका एक युद्ध हो गया, यांकीपुर युद्ध। यांकीपुर युद्ध में क्या हुआ कि बहुत ही भयानक सबसे पहले हमला किया था मिस्र, बहुत ही ताबड़तोड़ हमला किया। कहाँ पे? इज़राइल पर। इज़राइल को पूरा धो के रख दिया शुरू में, बाद में इज़राइल उठा पूरा अरब को धो के रख दिया। खैर उस युद्ध को भी इज़राइल ने काफ़ी आसानी पूर्वक से जीत लिया था उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, और उस समय यह बनकर तैयार हुआ उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। और इज़राइल सिर्फ और सिर्फ अपने दम पर बनाया, किसी के कोई सहयोग नहीं रहा, फ्रांस पीछे कदम हटा लिया। और उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में जब बना लिया यांकीपुर वार के बाद, तो इन्होंने क्या किया, जेरिको टू के भी पीछे ये पड़ा रहा। यानी कि ब्रह्मोस जैसे अभी हम लोग के पास वन है, ब्रह्मोस का वर्जन वन है, अभी ये टू आना बाकी है। छोटा वन में पाकिस्तान पूरा पगला गया, टू आएगा तो लगता है वो भाग जाएगा पाकिस्तान के सरकार भी वहाँ पाकिस्तान को छोड़कर, क्योंकि वहाँ की जो नेताएं सरकार वो पहले वहाँ से त्रस्त है। पाकिस्तान, पाकिस्तान की स्थिति अत्यंत दयनीय हो गई है। तो यहाँ जेरिको टू जब ये लाया तो इसका जो क्षमता था वह पंद्रह सौ से तीन हज़ार किलोमीटर के आसपास रहा, और जो जेरिको वन का था वो कोई खास नहीं था, दो सौ से तीन सौ के आसपास रहा था। इसका पंद्रह सौ से तीन हज़ार किलोमीटर तक छोटा बना के लेते आया। और अभी जो इसका वर्तमान समय में है जेरिको थ्री, इसका अड़तालीस सौ से पैंसठ सौ तक है इसका क्षमता है, कैपेसिटी है। समझिए कितना उड़ा देगा। हमारा लगभग जो ब्रह्मोस है उसी के आसपास में इसका भी रेंज है। समझिए कितना कितना अभी का मॉडर्न का ये टेक्निक है, कितना स्पष्ट रूप से झलक रहा है कि इज़राइल का शक्ति कितना है। मारेगा छोटा हमास में ऐसा दस हुआ हमास पूरा साफ हो जाएगा, पूरा gaza gazapatti है पूरा इज़राइल में आके मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यह स्पष्ट है कि gaza gazapatti में इज़राइल अभी इसे तैनात किया है या नहीं किया ये किसी को पता नहीं है। हालांकि जरूरत पड़ने पर इज़राइल इसका इस्तेमाल करेगा, डेढ़ सौ परसेंट गारंटी, और यही युद्ध में करेगा, इसमें कोई शक नहीं है। खैर आप लोग को क्या लगता है कि जेरिको का इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं? अगर जेरिको फेल हो जाता है, खैर ये फेल नहीं होगा, यह असंभव है फेल होना, लेकिन अगर फेल हो जाता है तो भारत से इसे ब्रह्मोस ले जाना चाहिए, देखना चाहिए वहाँ टेस्टिंग करके, ट्रायल करके, ताकि पूरा दुनिया को ब्रह्मोस का शक्ति भी पता चल पाए कि ब्रह्मोस कितना खतरनाक है और हमारा ब्रह्मोस का सेल भी बढ़ जाएगा। खैर हम बोलते हैं इज़राइल वाला दे दीजिए मोदी जी, एक दो को उधारे दे दीजिए ताकि वो लोग टेस्टिंग वेस्टिंग करें, उन लोग उस सब पर अप्लाई करें, मारे फिलिस्तीनियन के, हमास समुदाय वाले का उड़ा पूरा। खैर आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग अपनी राय कमेंट में जरूर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।